नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त R K Kavi और आप देख रहे हैं Indian Farming. दोस्तों, आज का टॉपिक बेहतरीन टॉपिक होने वाला है। आज हम जानेंगे कि किस महीने में कौन सी सब्जी लगाने से होता है अधिक फायदा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जनवरी महीने में राजमा, शिमला मिर्च, मूली, पालक, बैंगन, चप्पन, कद्दू इत्यादि की फसल लगाने से अच्छी पैदावार और अच्छी कीमत मिलती है। फरवरी, दोस्तों इस महीने राजमा, शिमला मिर्च, खीरा, ककड़ी, लोबिया, करेला, लौकी, तुरई, पेठा, खरबूजा, तरबूज, पालक, फूल गोभी, बैंगन, भिंडी, अरबी, एस्परेगस, ग्वार इत्यादि की फसल लगाने से बेहतर पैदावार और बेहतर कीमत मिलती है। मार्च, दोस्तों मार्च महीने में ग्वार, खीरा, ककड़ी, लोबिया, करेला, लौकी, तुरई, पेठा, खरबूजा, तरबूज, पालक, भिंडी, अरबी इत्यादि की फसल लगाने से बेहतर कीमत मिलती है। अप्रैल, दोस्तों अप्रैल महीने में चौलाई, मूली की खेती बेहतर होती है। मई, दोस्तों मई महीने में फूल गोभी, बैंगन, प्याज, मूली और मिर्च की खेती अच्छे तरीके से की जा सकती है, जिसमें पैदावार आपको अच्छा मिलता है और उसकी कीमत भी अच्छी मिल सकती है। जून, दोस्तों जून में फूल गोभी, खीरा ककड़ी, लोबिया, करेला, लौकी, तुरई, पेठा, बीन, भिंडी, टमाटर, प्याज, चौलाई और शरीफा की खेती अच्छे तरीके से की जाती है और इसकी पैदावार भी अच्छी होती है। जुलाई, दोस्तों, जुलाई महीने में खीरा ककड़ी, लोबिया, करेला, लौकी, तुरई, पेठा, भिंडी, टमाटर, चौलई और मूली की खेती अच्छे तरीके से की जाती है, जिसमें पैदावार और कीमत दोनों अच्छा मिलता है। अगस्त। दोस्तों, अगस्त के महीने में गाजर, शलजम, फूल गोभी, बीन, टमाटर, काली सरसों, पालक, धनिया, ब्रसल्स स्प्राउट और चौलाई की अच्छी तरह खेती होती है। सितंबर। दोस्तों, सितंबर में भी गाजर, शलगम, फूल गोभी, आलू, टमाटर, काली सरसों के बीज, मूली, पालक, पत्ता गोभी, कोहराबी, धनिया, सौंफ के बीज, सलाद और ब्रोकली इत्यादि की खेती के लिए उपयुक्त माना जाता है। अक्टूबर। दोस्तों, अक्टूबर महीने में गाजर, शलगम, फूल गोभी, आलू, टमाटर, काली सरसों, मूली, पालक, पत्ता गोभी, कोहराबी, धनिया, सौंफ, राजमा, मटर, ब्रोकली, सलाद, बैंगन, हरी प्याज, ब्रसल स्प्राउट और लहसुन की खेती के लिए उपयुक्त माना गया है। नवंबर। दोस्तों, नवंबर में चुकंदर, शलगम, फूलगोभी, टमाटर, काली सरसों, मूली, पालक, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, लहसुन, प्याज, मटर और धनिया के लिए उपयुक्त माना गया है। दिसंबर। दोस्तों, टमाटर, काली सरसों, मूली, पालक, पत्ता गोभी, बैंगन, प्याज इत्यादि के लिए उपयुक्त माना गया है। दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलिए। इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद।